पुर्पSS vaday और सुल आरे तो पहलाएक पॉएंट एक क्यूपू पोटेंशल की परिवाशा 6 सर्फे जहां पर एक पॉटेंशल क्या रहता है् से ड कि नामी बता रहा है एक क्यूपूटेंव्ट दूसरा प्रश्ण पॉइंट चार्ज के लिए क्यों पोटेंशल सर्फेस स्फेरिकल लाइन चार्ज के लिए जड़ा एक बात सुनो अगर फील्ड ऐसी है यह देखो यूनिफॉर्म फील्ड और पॉइंट ए बी अब किसका पोटेंशल ज्यादा है सेम है कारण फील्ड की दिशा में चलने पर कम होता है यह तो बिल्कुल फील्ड के परपेंडिकुलर है यह एक्यू पोटेंशल सर्फेस है इस पूरे सर्फेस पर पोटेंशल क्या है सेम है मैं आपसे ऐसा पूस्ता यह नीट का सवाल है अब मैं आपसे पूस्ता बताइए पोटेंशल कहां ज्यादा है तौनों प्रश्णों में अंतर है पोटेंशल ए पर ज्यादा है इन दा डारेक्शन ओफ फील्ड पोटेंशल ओल्वेज दिकृसेज यह नीट में आया हूँ है सवाल है आपसे पूछे भाईया सबसे ज्यादा पोटेंशल कहां है तो आपको बोलना है ए पर पोटेंशल मैक्सिमम है इन फेक्ट आप ऐसे बोलें तो बहतर है वी ए इस गेटर दैन वी बी इस गेटर दैन यह तो है बाद यहां अगर आपसे पूछे तो ए और बी यह एलेक्ट्रिक फील्ड के कैसे हैं परपेंट्रिक वील्ड आप इसको दो तरीके से भी कर सकते थे तरह अपन मैं तो नहीं की मानगा के साथ सेम होगा यह लगा दीजिए डीवी बराबर माइनस इडॉट दियार खुद बताईए ए और बी का डिस्प्लेस्मेंट जो है वह एलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर है देख लिए परपेंडिकुलर है तो डॉट हटाएंगे तो कॉस्ट नाइन् समझीए यहीं से तो पॉइंट आता है एक क्यू पोटेंचल सर्फेस एलेक्ट्रिक फील्ड के हमेशा परपेंडिकुलर होती हमेशा जरा सोचिए जैसे यह क्यू पोटेंचल सर्फेस है यह क्यू पोटेंचल सर्फेस है एलेक्ट्रिक लाइन्स हमेशा इसके परपेंडिक पर है तो पता है क्या होगा इसके दो कंपोनेंट होंगे एक आएगा इसके अलॉंग और अगर इसके अलॉंग component आ गया तो electric फिल्ट की direction में चलने पर potential कम हो जाएगा जब कि तो इस पूरी सर्फेस का पॉटेंचयाल सेव हैं एक बार झीड उनते हैं फिजिक्स के शब्द हैं इतना तेज दिमाग समझ इन्हीं बाता करें क्या वापी सुनते हैं यह सर्फेस कैसी है एक्क्यू पूटेंचल एक्दम समस्च पिशल्टे हुए पूटेंचल I grew पॉइंट पर पोटेंशल से पता ये समझ में आई बात एक बार और बोलू देख ये सर्फिस कैसी है कि क्यों पोटेंशल बोले तो इसके हर पॉइंट पर पोटेंशल क्या है से मैं ये कहना चाहता हूं बेटे से इल्यक्टिक लाइन हमेशना इससे परपेंडिक्लर होती है निट दोहजार बाइस हमेशा परपेंडिकलर होती है सर मैं नहीं मान रहा ये तरीका है परपेंडिकलर रहे तो देख डॉट प्रोड़क कितना आ गया जीडो पोटेंशल कि आ सब्सक्राइब दूसरा तरीका आर्ग्यूमेंट विज्ञान आर्ग्यूमेंट से समझ में आता है नहीं सव्तने मानु रहें किसी एंगल पर मालो कैसा अब इसके component होंगे एक उपर जाएगा और एक along आएगा सोच अगर ये along बच गया तो ये इसके along चलने पर तो potential में कमी आ जाएगी जबकि सर्फिस कैसी थी मतलब ये वाला component एक्जिस्ट ही नहीं कर सकता इसका मतलब electric lines हमेशा एक्यू potential के perpendicular होगी हमेशा देखते हैं ट्राइग्रम बना कि आपको और फिल आईगी ये पॉइंट चार्ज रखा है ये रखा है पॉइंट चार्ज जड़ा सोचिए यह पॉइंट चार्ज नहीं माने इसको अपन मान लेते हैं कि कंड़क्टिंग इस्फेरिकल शेल कि आप मुझे बताइए electric lines कहां जाएंगी electric line जाएंगी ऐसे अब आप इनको बनाने का तरीका देखना तेड़ी मेड़ी नहीं बनेंगी ये एलेक्टिक लाइन सभी सर्फेस के परपेंडिकुलर हैं सर कैसे पता चलना परपेंडिकुलर है स्फेरिकल सर्फेस का नॉर्मल हमेशा सेंटर से पास होता है कहां से पास होता है क्या अंदर फील्ड एक्जिस्ट कर सकती है क्या कि λहां कंड़क्तर है सारा चार्ज ना रिजाट करेगा सर्पिश कर यह सरफिस यह पताए कौन है क्यों आपको याद है सर्फेस के हर पॉइंट पर पोटेंशण क्यों यह सब्सक्राइब इस different इतना डिग्री है तो दीजे-दीजे समझिए लाश्ट कंक्लूजन क्या है एलेक्ट्रिक लाइं हमेशा कंड़क्टर के या एक्यू पोटेंशल सब्वेस के क्या होती है और प्रेंट प्रेल आप ये लिखिए ये वाला डियाग्रम बनाईए ताकि ये समझ में आए फिर ये नंबर 10 चालू कर दीजिएगा आज 11-12 डाइपोल पर आधारित है डाइपोल कल शुरू हो जाएगा डाइपोल बहुत छोटा टॉपिक है डेड़ घंटे में डाइपोल बहुत अच्छे से तयार हो जाएगा तो हम कल कोशिव करेंगे बायंड़ करने की एक दिन हमDesFree रिजर्व में रखा हुआ है जो लेक्चन नंबर 22 है वह रिजर्व में कोशिव 21 में करने की करेंगे 22 है वाइस का उप्योग पढ़ा तो लेक Lesis को आधा Calorde डेक़् एक दीन प्रिस हो है उसमें ज्यादा निमरिकल कर लेंगे कुछ कंटेंट रहे गया तो वह पढ़ लेंगे होगे अभी आपने तयारी करी फिर पढ़ोगे अभी चार बार पढ़कर उसको कोशन करके इसको बढ़िया रख लोगे ना तो अच्छा रहेगा कि थोड़ा सोचिए कि यार मुझे चीजों को बढ़िया करना है इलेक्ट्रो एक्दम बढ़िया तयार हो जाए यह पस कितने कोशन्स आ गए बारा येलपी आ करेंगी माइनर आ गया 25 अच्छे सवाल अपना मॉड्यूल है अच्छे से करेंगे खूब सारे कोशन होगे तीसरा पॉइंट लिखी एसी में नेक्स करूं क्या स्लाइट जल्दी आ जाओ इसी में लिख लो नीचे नीट 2022 में आया है सवाल एलेक्टिक लाइनस ओफ फोर्सेज एलेक्टिक लाइनस ओफ फोर्सेज आर ऑल्वेज पर्पेंडिकुलर टू एक्क्ण पोटेंचल अरोल एक्क्यू पोटेंच्यल लिखो लगा के दूसरी लेंग्वेज में लिखो the angle between the angle between electric lines of forces electric lines of forces and equipotential surface मैं तेरे तेरे बोलता हूँ the angle between electric lines of forces and equipotential surface is 90 degree bracket में लिख लिए ना इसके meet 2022 केवल यही पूछा गया था angle बताईए meet 2022 क्या बात क्लियर है यह वाला डायग्रम बना लीजिए यह भी बड़ा काम का है यह electric lines है यह 90 degree पर है याद रखिए spherical का normal हमेशा कहां से पास होता है center अंदर डॉट डॉट बनाना line confirm कर दी तो गलत हो जाएगा अंदर तो field zero है बहुत अच्छे से कोश्यार सतर को के बनाओ अंदर फीड लाइन नहीं है कंड़क्टर की बेसिक प्रॉपर्टी है जो भी चार्ज देते हैं वो सर्फेस पर रिजाइड होता है और कंड़क्टर इतना intelligent होता है वो चार्ज को इस तरह से distribute करता है कि अंदर field कितनी हो जाए जीरो होता है तो यह तीनों पॉइंट खास है पढ़ लीजिए पहला है पॉइंट चार्ज की स्फेरिकल होती है लाइंट चार्ज की सिलेंट्रिकल होती है दूसरा वर्ग दन जीरो होता है तीसरा नब्ध डिग्री तीनों काम की बाते हैं तीनों पर प्रश्ण आपको पेपर में मिलेंगे पेपर में किसी के 110 में 680 एक सो सत्तर एक दो थीन चार पांट छे साथ आठ नो दस एक सो पिचत्तर एक सो पिचत्तर एक सो पिचत्तर एक सो सत्तर है इस वाले पेपर में तो भाई बहुत बढ़िया बात है, जिनके भी 130 से उपर हैं, सब यह काबिले तारीफ हैं, क्योंकि पेपर इलेक्ट्रो का थोड़ा सा मॉडरेर से टपर साइट था, कुछ प्रशन वास्तम में 5 से 6 दिमाग लगाने वाले प्रशन थे, और अगर आप उ उसको कर रहे हैं, गलत भी हो गए, कोई टेंशन नहीं, अब सीख लो, कल का वीडियो आपके पास है, उसको एक बार फिर सुनकर, जो जो कोशन आपके अटके हैं, उनको एक बार आपको तयार करके हैं, रख लेना चाहिए, चलिए, आगे लिखिए, अगली हेडिंग डालि कंड़क्टर एंड इट्स प्रोपर्टीज, कंड़क्टर एंड इट्स प्रोपर्टीज, बड़े आगे, चलिए, जो, अब पहला सबसे शांदर पॉइंट है, लिखिये पहला पॉइंट, पहला पॉइंट लिखिये, any charge any charge given to the conductor given to the conductor always reside always reside r-e-s-i-d-e reside matlab rehna always reside on its surface and distributed in such a manner and distributed in such a manner the electric field intensity electric field intensity inside the conductor inside the conductor is always zero is always zero any charge given to the conductor always reside on its surface and distribute in such a manner the electric field intensity inside the conductor is zero it is very easy to tell you what you have to tell you what you have to tell you what you have to tell you the conducting sphere साथ साथ बनाते जाईए बहुत आसान है conducting sphere radius r जो जो भी चार्ज आप इसको दोगे बेटे वो सारा चार्ज सर्फेस पर रिजाइड करता है in such a way the electric field intensity inside the conductor is zero पता है आपने कितना सुंदर तरीके से चार्ज बनाया जरूर नहीं है हर बार सुंदर तरीके से बने अगर सर्फेस तेड़ी मेड़ी है तो भी आप जो चार्ज दोगे बटेगा सर्फेस पर ही पर वो इस प्रकार बटेगा इतना intelligent way में बटेगा कि अंदर की electric field को इसको क्या रखना है हमेशा zero अब इतनी सुंदर तरीके से नहीं बटेगा इसके पीछे भी logic है जो sigma होता है वो radius of curvature के क्या होता है inverse यहां देखिए हर जगे radius same है sphere में इसलिए charge बहुत सुंदर बटा है यहां देखिएगा इसकी local radius कम है इसलिए यहां पर charge density जादा है इसकी local radius local radius का अतलब हर point पर radius अलग अलग यह part किसी ना किसी sphere का हिस्सा रहा होगा तो यहां की radius अलग है यहां की radius जादा है तो देखिए यहां charge density कम है जितने sharp end होंगे यह sharp end है यह देखिए पताए क्या होगा यहां charge density बहानक होगी कारण जितने nuclei कौने होंगे वहां की local radius कम होगी radius कम तो charge density जादा सर यहां की radius जादा क्यों नहीं समझा रहा भाई देखना यह surface को बना ठीक है सर आप जो कहोगे वह करूँगा ठीक है फिर कर यह surface को बना यह किसी स्वियर का पाट रहा होगा यह इसकी radius है इसकी बनाओगे तो कितना छोटा गोला बनेगा तो वहां की radius कम है यहां की radius जादा है तो चार्ज सुंदर तरीके से नहीं बढ़ता चार्ज इस तरह से बढ़ता है कि अंदर electric wheel को क्या रखना है 0 यह सबसे पहली property और हमेशा सच होती है यह गीता में भी लिखी हुई है अध्याय 5 में लिखी हुई है electric wheel intensity inside the conductor is always 0 मतलब हमेशा सच है जितने धरम गरंत आते हैं धार्मिक गरंत आते हैं सब में लिखा हुआ है कि कुछ भी हो जाए conductor के अंदर electric wheel हमेशा 0 क्या बात सही है क्या any charge given to the conductor is always reside on its surface और conductor इतना intelligent होता है वो charge को इस प्रकार से बांटता है ताकि electric cylinder क्या हो जाए 0 क्या यह बात याद होगी क्या sigma r के क्या होता है inversal proportional यह ध्यान रखिए जितने कोने नुकिले हैं जितने कोने नुकिले हैं वहाँ पर charge density ज्यादा यह डियाग्राम भी बना लीजी पेपर में आता है कि बताए कौन सा डियाग्राम सही है तो sharp edges नुकिले कोनों को अंग्रेजी में बोलते हैं sharp edges कोशिश करो sharp edges बापिस बोलिये देखो बोलिये आपने बहुत आसान होता है भाई बस तुम्हें एक step उठाना होता है sharp edges पर सिग्मा सबसे ज्यादा हिंदी में बोलते हैं जितने कोने में नुकिले हैं वहाँ पर चार्ट डेंसिटी ज्यादा होगी क्या बात समझ में आ रही है क्या हां कौन तेज बोलिये कौन बिटर कौन सा सर्वे ये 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 उपर नीचे कुछ ने सब EQ पोल्ल के सब्याइब बात्य क्यों सब्याइब फैक्ज क्या में टै क्यों in the وق a जाए उछ्घ्य कम्दार ये बढ़ें क्या आगे लिखिए और पहला पॉंट क्लिए यहां लिख लिजेगा हम जो पढ़ रहे हैं इसका पूरा नाम है अिकॉल नतर रहे हैं कॉन से कंडीशन में पढ़ रहे हैं लेक्टोस्टेटिक अ है अपने हिसाब से ने होते हैं कि चलिए दूसरा पॉलेंगा दूसरा पॉइंट अब आता है सबसे इंपोर्टेंट इलेक्ट्रिक फील्ड कि जस्ट आउटसाइड दा कंड़क्तर कि इन दा विसिनेटी ओफ कंड़क्तर वैसे तो याद होना चाहिए सब्सक्राइब आपको इसका डेरिविशन समझाता हूं इससे थोड़ा थोड़ा आपको समझ में है बाकी सीधा याद होना चाहिए जस्ट आउटसाइड दे कंड़क्तर कितना होता है सिक्मा बाए एक बार कोशिश करें तो यह बात दिमाग में भी बैठेगी चलो कि चोड़ दीजिए पहले समझ लेते हैं डेरिवेशन है वैसे तो 12 वोड के लिए कराते हैं पर सीधा अपने परिक्षा में याद होना चाहिए सब्सक्राइब करें इस पॉइंट पर एक पॉइंट लेलिया उपर एक पॉइंट लिए जस्ट इधर इस तुकड़े के कारण लिख रहा हूं किसके कारण तुक्रे कारण बताईए यहां टेस्ट चार्ज रखेंगे प्लस प्लस को रिपल इवन यहां टेस्ट चार्ज रखेंगे प्लस प्लस को रिपल इवन किसके कारण है बताईए किसके कारण द्यू टू स्मॉल पार्ट द्यू टू स्मॉल पार्ट बापे सुन लिजे दो तीन बात वह स्मॉल पार्ट आपको हैलाइट हो रहा है उस स्मॉल प है करण को बहुत द्यान से सुनिए गाम इसकी रिमेनिंग के कारण न है इससे मेरे दो-तीन सवाल होने इसलिए मैं घ्रिवेशन समय खर्च कर रहा हूं थोड़ा साल मेरा काम इससे हो जाये आराम से बताईए ईटू को पक्का पक्का इसके अपोजिट होना पड़ेगा यह कहां से नियम निकल कर आया वही पहली बात कंड़क्टर के अंदर तो फिल को जीरो होना ही है तो इसकी दिशा पोजिट होगी साती साथ सर यह भी तो लिद्टो चुपका के का यहां बराबर का कियो अरे बराबर वहागी पॉजिट होगी तभी तो जीरो होगी अब मझे की बात है यह कंड़क्टर इस पॉइंट पर भी तो फिल दे रहा होगा क्या लखेंगे यहां st div यह सारे प्लस उस प्लस को क्या करेंगे बागाए Been कि क्या होगया मताईए कि हेलो उपर से गया क्या पूरा एक पर अभी और समझेंगे जब पहले नोट करने के बाद अब आप आराम से देखना इवन बराबर क्या हो गया इटू हो गया और यह बहार दोनों की रेक्शन क्या है से पहले इतना नोट करिए फिर आगे चलते हैं पर कि अपन उस रिजल्ट की तरफ बढ़ना चाते हैं दीरे दीरे यार वो रिजल्ट मेरे समझ में आ जाए कि अपना चाते हैं जाए बढ़ना चाते हैं आराम से पहले आराम से दीरे यार वो गया जाए झाल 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 कि भाइब सो इस वह वह बहुत सैंगा स्वार जाएं पर बार-बार फिर्टो कि आवध्र यह वह वह पर दो हो जाती है तो सब मुझे यह तो पता है कि नेट फिल्ड क्या है इंसाइट तो क्या है जीरो उसका मैंने उप्योग करके क्या कर दिया इवन और यूटू को इक्वलेंड अपोजिट कर दिया बोली यह बात क्लियर है जर्स आउटसाइट मुझे याद है कितनी है सिक्मा कर सकते हैं अब हम क्या चाहते हैं यह टुकड़े की फिल्ड कितनी है और रिमेनिंग पाट की फिल्ड कितनी है फिर पता यहीं एक शब्द आता है इलेक्ट्रो स्टेटिक प्रेशर यह क्या होता है आप खुद सोचिएगा यह सारे इधर वाले प्लस क्या उधर वाले प्लस को रिपेल नहीं कर रहे होंगे क्या यह वाले प्लस इधर वाले प्लस को क्या कर रहे होंगे रिपेल तो एक फोर्स और फोर्स पर युनिट एरिया को क्या बोले तो जड़ा सोचिए मैं इसी को आगे बढ़ाता हूं थोड़ा थोड़ा अगर मैं इस स्मॉल एलिमेंट पर चार्ज किता माल लो डीक्यू सुन दिये जाईएगा स्मॉल एलिमेंट पर फोर्स रिजल्ट ही रटने हैं पर दस मिट देखकर थोड़ी सी चीज़ें क्लियर होती है स्मॉल एलिमेंट पर क्या निकल रहे हैं फोर्स बताईए एफ वराबर क्यू इए क्यू नहीं डीक्यू ए में मज़ा आएगा इए कौन सा इटू इटू क्यों यह बताईए वोई पुरानी बात इस चार्ज पर फोर्स कौन लगाएगा खुद की लग्टिक फिल या दूसरी लग्टिक फिल दूसरा कौन है यहां दिमेंटिंग टुकड़ा दिमेंटिंग टुकड़े की फिल्ड इटू है आंसर अभी अपने याद कर लेंगे पर थोड़ा सा आई ओपनर करिए न ऐस फराबर क्यों ई होता था आप पड़ क्या हो यह बहार की लेक्टिक फिल यहां बहार कौन है रिमेंटिंग इससा वही तो इसपर क्या लगा रहा है देख लो मैं रूप जाता हूं यहां कोई प कौन लगाएगा तुकड़े की फील्ड या remaining field इवन कौन है तुकड़े की फील इटू कौन है remaining field यस और नो पक्की बात है खीक एसा बहुत बढ़िया बहूत मजाया अब ईटू कहां से लाओं सरई टू ला सकते हैं क्या यह दोनों फिल एड होंगी तो बताओ नेट फिल आउटसाइड कितनी इवन प्लस इटू बहार की तरफ की बात कर रहा हूं बहार की तरफ मुझे और लेड़ी याद है सिक्मा बाए क्या यह दौनों बराबर है तू इवन बराबर क्यों देख यह लिखा हुआ तो इवन कमस आउट इए सिक्मा बाए तो अप्सलाट चार्ज को क्या खोल सकते हैं सिक्मा इंटू एरिया इसिद्धा याद करिए सिक्मा स्कॉर बाए तो अप्सलाट इससे मेरे चार प्रशन हलो रहे हैं मैं इसको एक बार और आपको क्लीर करता हूं बिंदास आप अच्छे से समझीएगा आपको मचाएगा सर पहले तो वह बता दो आउट साइट कैसे सिक्मा बाए अप्सलेंट हो गई वह भी बता दो सर पूरही समझ लो बहुत ही बढ़ी है मुझे यहां फील चाहिए मैंने कि यहां गौशियन सर्फेस म हर प्रश्ण का जबाब देता हूं फिर आप पूछना चलो बताईएगा यह सब सारे प्लस चार्ड़ यहां पर रखके टेस्ट चार्ड़ को क्या करेंगे बाहर बगाएंगे इसका एरिया वेक्टर बता दीजे एरिया वेक्टर बहार पक्का इंटीग्रेशन और याद कर रिएक्टर में है थीटा कितना चीडा बिएअ और ऑसह गया और यहां तो क्यूं है यह वालत यूंदा क्या आएगा क्या खुश सिग्मा इन्टू दिये, दिये से दिये, यह आ गया electric field just outside the conductor, आप परेशान होगे, E अलग है, E1 अलग है, E2 अलग है, बहुत क्लियर करिए, यह कौन है, net field, net field, net field, सिग्मा बाए, अपसलन नौर, टुकडे की field, E1, रिमेनिंग की E2, क्या E1, E2 को अपोजिट होना पड़ेगा, क्योंकि अंदर तो 0 होना है, और बहार एड होकर कितना होना पड़ेगा, क्योंकि net field कितनी है, सिग्मा बाए, इससे मेरा E1 आ गया, इससे मेरा E2 आ गया, इससे मेरा net E भी आ गया, आईए तीनों को बोलने की कोशिश करिए, net E, net E उपर बॉक्स में लिखा हुआ है, net E, electric field just outside the conductor, sigma by epsilon naught, आप से पुछेगा, टुकड़े की field बताइए, E1, sigma by 2 epsilon naught, remaining की, दोनों बराबरी होनी पड़ेगे, एक पुराना सवाल याद आ रहा होगा, एक टुकड़े को काट देते थे, जितना टुकड़ा देता था, उतना ही remaining द देता था, तभी तो अंदर कितनी होती थी, 0, बाते next level पर पहुंच चुकी है, इसलिए घर जाके वापिस भीरे-दीरे slow motion में सुनिए, clear होगा, अब बताइए, ये दौनों बराबर और विपरीद है, क्यों है, क्योंकि अंदर मुझे 0 करना है, बहार दौनों सेम BQ पर कौन फोर्स लगाएगा, BQ पर, remaining field, तो E1 आएगा या E2 आएगा, मुझे पक्का पता है, इन दो फॉर्मले से अपना काम भढ़िया चल जाएगा, और अपन सुन रहे हैं, तूटा-फूटा भी समझ में आ रहा है, वो भी अपने काम का है, क्या है, यार, net field अलग है टुकड़े की field अलग है, force जब मैं लगाऊंगा, तो टुकड़े पे जब force लगाऊंगा, तो field टुकड़े की नहीं, remaining, देख, remaining, yes or no, आप इसको note down करिए, next slide भी करता हूँ, पहले आप इसको देख लिजे, सारा आ गया, pressure का formula याद रखिए, सीधा याद होना चाहिए, जस आउटसाइड याद करिए, जस आउटसाइड, जस आउटसाइड, इन दा विसिनिटी ओफ कंड़क्टर, सिग्मा बाइ अपसले, रिलक्स होके सब बातें चेक कर लिजिए, सही लिखना बहुत जरूरी है, E1, E2 के नाम लिख लें, अपने notes है, E2 है remaining के कारण, उस छोटे को अलग से रंग बनाईए, उस छोटे की field है E1, पूर अच्छे से वहाँ detail में लिख लिजिए, पांच में ज्यादा लगने दीज याद करना last option है, पहले समझने का प्रयास करिए, derivation के पीछे हमारा logic यह रहता है, कि आप एक overall subject की clarity की तरफ बढ़ें, कहां यार सर, ऐसा हो रहा होगा सर, लिखने के बाद कोशिश करिए, मैं तीनों के नाम बोल पाऊँ, E1 कौन है, E2 कौन है, और E कौन है, E1 है छोटा टुकड़ा, E2 है remaining part, और E है net field, net, और वो कितनी बढ़िया बात है, उस टुकड़े पर बल कौन लगाएगा, बाकी की field, खुद की electric field, खुद पर force नहीं लगा सकती, यह कितना अच्छा लिखा है, element पर force, charge खुद का, पर field किसकी, remaining की, remaining की field है E2, चलूं क्या, अब सर मैं परिक्षक लेगे याद कर लो, आप, आप ही सर मैं आप पर वरोसा कर रहा हूं, आप निकलवादो सर, अज़र मैं निकलवादोंगा, बिल्कुल जिन्ता मत कर, परिक्षक लेगे याद कर, यहां लिख नीट, दोजार चौबिस में, यह वला याद कर, एक प्रेशर का याद कर, बस, दो बातें याद कर लेए, काम चल जाए, बाकी केवल समझ के, ध्यान रख, और दिमाग में बैठी रहेंगी, तो बढ़िया बात है, इसे बोलते हैं, पूरा सेंटेंस, इलेक्ट्रिक फील्ड, जस्ट आउटसाइड, इन दा विसिनिटी ओफ कंड़क्टर, याद कर, दिमाग में और विची जाती है, यह भी पूछ लोग, यह भी पूछ लोग, यह भी पूछ लोग, ज्यादा हच से समझाना ज्यादा भी हनेका हो ज़ता है, बाद में नहीं कितने फिर परिशन बनने लग जाते हैं हद से जाध से जादा समझा देते हैं के यह सिक्वेंस जबाप के से अ वटtså यहां का सिपनला है यहां का सिपनला गया का सिकमा लाग के सबका सीपना दूड क只是 Olympics क्योंकि सिक्मा तो रेडियूस ओव कर्विचर पर क्या दो हो एक बढ़ का आगे आई यह अगला पॉंट लिखें है है कि जल्दी आओ जल्दी आओ जल्दी आओ कि एक साइड आगे और अब तो ब्लेंग किया इसके वाद हाँ इसके वाद रहे हैं सेवें आउट और सेवें चले अब पीछे गा कि यह तो लिख चुका था तो चलो लिख है लिख चलो पहलोजी सभी पूचूम सारे एक साथ छीरो दुसरय पीप i6 एटो बंदक्टं एप इंस सब्सके लिएग अच्ड़ी प्रेश ओवा वे घुलिए अ दूसर फ्वन डीप Corda सिकमा बॉ या एक सुल आपवेन यहरा थे से प्रशापटिए लिखिए अब मैं कहना चाहता हूं तीसरे पॉइंट में अगर कंड़क्टर शब्द है तो उसकी सर्फेस हमेशा एक्यू पोटेंशल होगी हमेशा क्या होगी एक्यू पोटेंशल सर इस्फेरिकल में तो सर मेरे चमकता है सर क्योंकि वह अपने डिराइब किया है ना सर इंसाइड बराबर आउटसाइड इंसाइड बराबर सर्फेस और कितना बराबर होता है के क्यू बाए यह तो सर मुझे चमकता है मेरे रटा हुआ है बार भी से बिल्कुल सही है तो सर यह तो मुझे समझ में भी आता है किसके हर पॉइंट पर potential safe है कहीं भी जाओ वन पर जाओ टू पर जाओ सेंटर पर जाओ तीम पर जाओ सब जगे पूटेंचल क्या है से क्यों वाइं इसलिए यह कह जाता है कंड़क्टर की nonprofits हमेशना कैसी होती है ती hier पूर्य कंड़क्टर में पूटेंचल हमेशना हीं रहता है तो सर तिढह हमेरे कंड़क्टर में प्रूफ कर सकते हो गया कि सार यहन जी रू होगा आओ कर लेते हैं पोषिश ये पॉइंट वान एंट नायएस जिआ टू मजह आयगा पहला पॉइंट सब्सक्राइन हर चीज का उत्तर वहीं से शुरु होता है लेक्ट numéro intensity inside the conductor is always बता वन और टू दौनों ही बिंदू कहां है दौनों ही कहां है अंदर तो बता ए कितना जीरो जीरो हो गया डीवी का इंटिकेशन वी यहां वी टू यहां वी वन इंपलाइज वी टू माइनस वी वन बराबर तो वी टू बराबर इसका मतलब सभी पॉइंट्स कंदर पोटेंशल क्या है से तो एवरी कंदक्टर सर्फेस हमेशा क्या रहेगी वो एक्यू पोटेंशल और सोची अगर वो एक्यू पोटेंशल है तो अगर आप से पूछे एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पे ले जाने में वगदन बताईए तो सीधा खटा क्यात करिए इफ इस कंदक्टर अगर वो कंदक्टर है तो वो हमेशा क्या रहेगा एक्यू पोटेंशल अंदर फील्ड कितनी रहेगी जीरो अंदर के हर बिंदू पर पोटेंशल क्या रहेगा सेम रहेगा हर पॉइंट पर पोटेंशल क्या रहेगा सेम रह अब सोचो अगर यह कंड़क्टर ही क्यों पोटेंचल है तो इलेक्टिक लाइन समेशा इसके क्या होंगी परफेंट दीकुलार चौता पॉइंट लिखिए सब सब इस पर चस आउट से यह से आएगा यह सारे पॉइंट जो होंगे सब सब क्या होंगे से पोटेंचल वापिस बोलता हूं एक पहले लिख लीजे तो पहली प्रॉपर्टे से फिर रिवाइस करा रहा हूं सारी काम किये हैं एक साथ यादो नीचे यह पहली जब भी कोई चार्ज कंड़क्टर को दिया जाएगा तो वह मेशा सर्फेस प्रिजाइट करेगा कंड़क्टर इतना इंकलीजेंट होता है कंड़क्टर इतना इंकल करता है क्या हो जाती है जीरो और चार्ज मांटने का तरीका क्या रहता है सिग्मा रेडियस ऑफ करवेचर के इन्वर्स दूसरा दूसरा पॉइंट इलेक्टिक फिल्टर आउटसेड़ कंड़क्टर सिग्मा बाए एपसलेन नौट प्रेशर सिग्मा स्कॉयर बाए टू ए ज़िया आएगा द्यान रखना तीसरा पॉइंट हर कंड़क्टर की सतह कैसी होती है एक्योग पोटेंशल है यह सिरफ समझा दिया है डारेक्ट डारेक्ट यात होना चीए कंड़क्टर बोले पोटेंशल सरफेस चोथा प लिखे गवींट अधू परसीज Electric Lines of Forces Are Always Are Always Are Always Perpendicular to the Conductor बताए इसमें हां है क्यों perpendicular सोच के बताए क्योंकि जब आपने प्रूफ कर दिया कि यह क्यों पोटेंचल है लाला तो एलेक्टिक लाइन्स तो हमेशा सर्फेस के कितने डिग्री पर हमेशा परपेंटिकुलर अंदर कितनी होंगी अंदर जीरो सबसे इंपोर्टेंट हर चीज का एक्स्प्लिनेशन वहीं से निकल के आएगा इलेक्टिक फिल इंसाइट जीरो सबसे इंपोर्टेंट यही है इनसाइट जीरो एक बैसी पर यह सवाल आ गया यह कंडक्टर है मेटलीक स्फियर वोले तो कंडक्टर आपसे पूछा क्या सही इलेक्टिक लाइनस और फोर्स बताईए यह एक नंबर बना दी है यह दो बना कौन सी सही एलेक्ट्रिक लाइन सप्पोर्स है पहली दूसरी तीसरी सही रिप्रेजेंटेशन बताईए पर्स सेकेंड थर्ड देखो फर्स तो बिल्कुल गलत है क्यों अंदर एलेक्ट्रिक लाइन होई ही नहीं सकती सथ दूसी तो सही है नहीं पर्पेंडिक्लोर होनी चाहिए पर्पेंडिक्लोर कैसे दिख रहा है कि नापिंगे क्या नापिं इसंदलेक्लोर है तो वह मैंशा स्हेंटर से पास होता है अगर देखिए यह नॉर्मल होता से यह सेंटर से पास हो रहा है जबकि कि उसने चार डाग्रम बना के दिये थे कहा ता सही रिप्रेजेंटेशन बताईए तीसरा क्यों सही है दो करण बताईए पहला एलेक्ट्रिक विल इंसाइड जीरो और दूसरा एलेक्ट्रिक लाइन्स हमेशा कंडक्टर के सर्फेस के क्या होंगी परपेंडिक हमेशा हमेशा कि एक मिट का ब्रेक लीजिए चारों प्रॉपर्टी को याद करिए चार्ज नहीं है उसमें वह इंडक्शन हो रहा है इस फिल्ड के गरण अगरे आतो होडिशंटल ही रही है ना अएसे थोड़ी ना रही है आहां होडिव हो जाएगे है अगर बढ़ूं को आगे है कि दो मिट कब रेख लें चारों प्रॉपर्टी को एक बर मन में रिवाइज करें फिर हाथ उपर करके चारों प्रॉपर्टी को बोलें, पहला जो भी चार्ज हम देंगे वो सर्फेस पर रिजाइट करेगा, इस तरह से रिजाइट करेगा, इलक्तिक फिल इंसाइट, जीरो, दूसरा जर्स आउट साइट का फॉर्मला याद करिए, प्रेशर याद करिए, तीसरा पॉ को मन में एक बार रिवाइज करें, फिर आके पढ़ते हैं, तो ही आएगी, जस्ट बाहर कप उठी गई है, बस, बढ़ेंगे आगे, चलो, कौन बोलेगा, चारों पॉइंट, एक, दो, तीन, चार, लाज में जननों से ज्यादा मजाता है, हाँ, चाश्वाले भाईया, एजवाच, क्या नाम, मेरा नाम आशिश गुपता है, चल ब्रजे, शुरू हो जा, पहला पॉइंट, बोल लेगा, नहीं बोल भाएगा, तब बोल लेगा, बहुत बढ़ी आग, जब भी चार्ज किसी कंड़क्टर हो दिया जाता है, तो हमेशा चार्ज कहा रहता है, सर्फेस के बाहर, सर्फेस पर, ताकि अंदर अलेक्टिक विल क्या रहा है, हमेशा, जीरो, चार्ज अपने आपको इस तरह से डिस्ट्रिबूट करता है, कंड़क्टर इतना इंटेलिजेंट होता है, जो चार्ज को इस प्रकार डिस्ट्रिबूट करता है, कि अंदर अलेक्टिक विल, जीरो हो जा, चार्ज बाटने का जो इस्टाइल होता है, बच्चों, ठ बहुत बढ़िया एलेक्टिक फिल्टस्ट आप शर्द कंड़क्टर सीधा याद करिए सिक्मा बाए एप्सलों डेरिवेशन तो ठीक है समझ लिए अच्छी बात है नहीं आया तो भी चलेगा सीधा फॉर्मला याद करिए सिक्मा बाए एलेक्ट्रोस्ट्रेटिक प्रेशर इस पर जो फोर्स लगाएगा वह दूसरी की लगाएगी वह सिक्मा बाए एप्सलोंट नहीं है बस इसलिए कराया बाकी तो रिजल्टी याद होना चाहिए एलेक्ट्रोस्टिक प्रेशर सिक्मा स्क्वाइर बाए तो सीधा याद होना चाहिए बुल हाएं क्या तीसरा पक्की बात है चौथा बताईए चौथा एलेक्ट्रिक लाइंस और फोर्स हमेशा पर कंड़िए इसी में एक छोटा सा पॉइंट और है उसको पढ़ लीजिए तो इस सेक्शन पूरा हो जाएगा लिखिए क्याविटी इंसाइड दा कंड़क्टर क्याविटी इंसाइड दा कंड़क्टर यह भी बड़ा इंट्रेस्टिंग पॉइंट है थोड़ा दिहान से समझें इस पर एम्स में पहले बहुत कोशन आते थे नीट में तो कभी नहीं आया और एंसी आटी में दे रखा है और यहीं से हमें वो शिल्डिंग समझ में आती है कि कैविटी जैसे दात के अंदर कैविटी हो जाती है ना वैसे कैविटी है यह पूरा सॉलिड और बीच में क्या है कैविटी जैसे दात है आपने देखाओ दात चाड़ों तरफ से सॉलिड है तो बिल्कुल कहीं कौने में बीच में कहीं कैविटी हो जाती है तो है कि हिंदी में से बोलते हैं गुही का चलिए सबी लोग बोट में देखिए और समझेगा आनंद से मजा जाएगा मैंने कोई चार्ज यहां रख दिया एक चार्ज क्यों को रख दिया एड़ दा सेंटर ऑफ कैविटी बहुत अच्छे पॉइंट है एंस में तो बहुत फेमस टॉपिक था यह अच्छे सवाल बनते देशके आपको सारी बातें बताता हूं ध्यान से सुनिएगा एक चार्ज क्यों को रख दिया आपने सेंटर पे पता है क्या होगा चार्ज की तो एलेक्टिक लाइंस और फोर्स पैदा करने की प्रॉपर्टी है यह एलेक्टिक तो जीरो होना तै है क्योंकि अगर कंड़क्टर है तो एलेक्टिक विल तो हमेशा जीरो होगी पता है क्या होगा चार्ज इंड़क्शन होगा एक्जेट इतना ही चार्ज एक्जेट इतना ही चार्ज यहां क्या हो जाएगा इंड्यूस हो जाएगा Sir, exit minus Q ही क्यों हुआ, minus Q by 2 हो जाता, नहीं होगा, वो सुनिए, इस Q से अगर 100 line निकली, तो इस 100 line को यहीं terminate होना, अधोज से आप करिये, यहां से 100 निकली, यहीं 100 terminate कब हो सकती है, जब तौनों चार्ज बराबर हो, एक सवाल किया था, यहां से ज्यादा निकल निकल रही थ बराबर निकलेंगे, यह minus q कहां से आ जाएगा, कोई पैदा थोड़ी न हो रहा है, induce हो रहा है, बहार से electron अंदर खिचे चले आएंगे, पता है बहार कितना charge आएगा, exact plus q, मजे की बात है, यह plus q इस प्रकार से बटेगा, कि उसके current field अंदर क्या रहे, 0, बात ने थोड़ी सी कठिन दी, मैं आपको फिर समझाता हूँ, एक सरल डाग्राम लेकर, आईए, फिर से देखिए, यह spherical conductor, और यहां रखी मैंने cavity, अभी कोई charge नहीं है, दूसरी बार बोल रहा हूँ, फिर आप लिखेंगे, तो एक बार और समझाऊंगा, आईए देखिए, क्या cavity दिखाई द रखा है, सेंटर पर, अभी जरूरी यह सेंटर पर रखूंगा, अभी थोड़ा अलग जगे भी रख के बताऊंगा, यह रखा सेंटर पर, बोल इतना समझ में आ रहा है, छीक है, यह क्यों क्या पैदा करेगा, Electric Lines, यह क्यों ने Electric Lines पैदा करी, अब आप सुनना मैं क्या बोल रहा हूं मैं यह बोलना चाहता हूं exact exact इतना ही charge इतना ही charge कि इतना ही charge कहां पैदा होगा बराबर cavity के inside ये q है ना तो ये exact कितना होगा minus q explanation बताईए exact minus q ही क्यों कारण बताईए पहला कारण एक दूसरा और बताऊंगा मैं आपको प्रूफ करके पर पहले समझिए logical reasoning से q से 100 electric lines पैदा हुई इन 100 को यहीं मर कर खतम होना पड़ेगा नहीं सर मैं तो नहीं खतम कर रहा सोचो यहां 80 खतम हुई तो 20 को बहार निकलना पड़ेगा यहां तो संभव ही क्यों नहीं है संभव तो यहां वाले पार्ट पर तो electric field को हमेशा 0 होना ही तो logical reasoning q से अगर 100 lines निकली तो उन 100 lines को वहीं खतम होना वो तभी संभव है जब exact कितना induce हो minus q exact minus q induce हो अभी मजे और आएंगे यह minus q कैसे आ जाएगा चार्स तो नाइदर भी created नौर यह minus q कहां से आ गया पता है क्या होगा induction की वज़े से इस पर जो फिरी लक्ट्रॉन से वह यहां के एकट्टे हो गए यहां चार्ज की कमी हो गई बताओ यहां चार्ज क्या आएगा positive पहले भी conductor neutral था अभी भी neutral है बहार exact plus q अंदर तो बताओ यह conductor तो भी भी neutral है अब जो मैं point बोला था वो सुनिए मैंने इतना सुन्दर ही चार्ज क्यों बाटा मैं ऐसा भी तो बाट सकता था यहां ज्यादा यहां कम कंड़क्टर intelligent होता है कंड़क्टर चार्ज को इस तरह से रिष्ट्रिबूट करता है कि अंदर फील इसकी फील तो यहीं खतम हो गई अब अगर आप आप ने ऐसा त्यड़ा मेड़ा बाट दिया तो जरा सोचो यहां चार्ज ज्यादा है तो यहां फील आ जाएगी यहां कम है यहां फील छोटी होगी तो एक्जेट कैंसेल तो चार्ज एक्तम सुन्दर तरीके से ही डिस्ट्रिबूटर होगा क्योंकि यहां हर पॉइंट प पूछिए क्यों क्यों क्योंकि बहार हर पॉइंट पर लोकल रेडियस अलग लग है जबकि आप यह जो डियाग्रम बनाते हो यह बिल्कुल सुन्दर बना रहे हो क्योंकि यहां हर जगे रेडियस ऑगर्वेचर से हैं क्या बातें समझ में आ रही हैं यह सब टर्मेंट हो और यहां से जो पैदा होंगी वो तो कहां भागेंगी बाद यह इंफिनिटी की तरह कहां भागेंगी इंफिनिटी की तरह कि बोली हां है क्या चलिए एक बार और समझते हैं तीसरा मौका फिर से आ जाओं कभी तो आएगा कि आजाए आजा को टेंच रहें कोई रोएगा ने रोना कुछ नहीं कि चलिए यह कंड़क्तर यह बताई यह हैशिंग क्यों ताकि आपको दिखाई दे वो पार्ट भरा हुआ है और यह खोकला है ठीक है अब मैं आएटी के सवाल की तरफ बढ़ रहा हूं कि आएटी में क्या किया उन्होंने चार्ज को सेंटर पर ना रखके थोड़ा सा पूने में रखा थोड़ा सा कि अब क्या होगा वो सुनिए कि पहली बात तो सीधा क्या क्यों से लक्रिक लाइंस पैदा होंगी उनको क्या अंदर ही खतम होना पड़ेगा कि क्यों खत्म होना पड़ेगा क्योंकि यहां फूरी टर्मिट होंगी नहीं तो यह रखना है यह क्या पंगा है यही तो है टी का सवाल है इसको को एक्स्प्लिन करेगा क्या आइप स्टार्ड ले अंदर तो कैसा देख अंदर नौन इनिफॉर्म है यहां पर भार अभी भी कियों हर जबाब हर कोशन का जवाब है बहुत सटीक ध्यान से सुनिएगा लौन और यह बात तो यह कि यह तो सब अंदर कट के खतम कट लड़ा लड़ा हो गई खतम हो गई हमेशाख खतम ही होना पड़ेगा क्योंकि यह फील्ड जीरो यह तो खतम हो गया अब आर्ग्यूमेंट करो साइंस में सर मैं बहार युनिफॉर्म नी बाट रा मैंने कैसा सबस्क्राइब गल्ष तभी होगा यह कम था है अब जड़ा सोचो क्या इसके कारण आप वोलो में बता मैं बता रहा हूं मैं तो शुरू कर दिया पताना वह तो जब मैंने पूछा ता तब तुछ आध गड़ा करना था कि ना अब तो मैंने शुरू कर दिया मेरा माना जाएगा भी है कि तुझे तो जब बोलना था ना जब मैंने कोई बताएगा क्या था अब जब किसी ने नहीं कि तो फिर मैंने सॉल करना चलो कर दिया अब तो मैं आधे साधा कर चुका हूं अब चलो चलो भावक ना हो ये बोर्ट पर देखें तो बहार का distribution बहार का distribution कैसा है uniform ये non-uniform मैं argument कर ला हूं मैंने नौन-uniform कर दिया क्या पंगे हो जाएंगी जड़ा सोचिए यहां टेस्ट चार्ज रखोगे यहां ज्यादा प्लस है यह एलेक्ट्रिक फिल्ट ज्यादा देगा यहां कम है इलेक्ट्रिक फिल्ट कम देगा अंदर फिल्ट आ जाएगी जीरो जबकि हर धर्म के ग्रंत में लिखा हुआ है हर धर्म के ग्रंत में लिखा हुआ है इस फिल्ट कम देगा के अंदर फिल्ट क्या हो जाए जीरो बताएगे युनिफॉर्म यह नान इन्फॉर्म बात नहीं पड़ेगा तभी अंदर फिल्ट क्या होगी जीरो इसका तो प्रभाव यहीं खतम हो गया इसका तो प्रवाब पूरे यहीं खतम हो गया क्यों नहीं जितनी लाइन्स मेदा करी सारी लाइन्स यहीं खतम हो गई अब जिम्मेदारी किसकी बची थी बहारवाले की यदि आपने नौन इनिफॉर्म माट देते तो अंदर फील्ड एक्जिस्ट करने लग जाती जबकि अं हमेशा कुछ भी हो जाए अगर आप कैविटी के सेंटर पर रखोगे तो वेल इन गुड नहीं रखोगे तो भी वेल इन गुड बहार डिस्ट्रिबुशन हमेशा कैसा रहेगा यूनिफॉर्म यह आयाइटी में आया हुआ है यह एम्स का सवाल है यह जर्नल अपन ने समझ यह आपको बात समझ में आई जितना चार्ज आप यहां रखोगे उतना ही एक्जेक्ट एक्कोल एन अपोजित कहा होगा कैविटी के इंसाइट इसको मैं दूसरे तरीके से आपको और समझाता हूं जब बात चली रही है तो थोड़ा सा और समझे क्योंकि समझ में तो समझ में नहीं आया एक ही दिन बोलना पड़ेगा तीन-चार दिन चलेगा तो आप चार दिन तक खराब करोगे आव वापिस देखो यहां क्यों कि सर मैं नहीं मान रहा कि यहां बराबर चार जाएगा तो मैंने क्या मान लिया क्यों आई कितना मान लिया इंडियूज होगा पर मैं नहीं मानना कि एक्जेक्ट आएगा अब इसका दूसरा जो किताबें बताती है वो आपको बताता हूं वो देखिए वो क्या करती है यहां एक गौशियन सर्फेस मान बहुत ध्यान से देखना मज़ा आएगा यह गौशियन सर्फेस सोचके बताईए यह गौशियन सर्फेस कहां दिखाई दे रही है किया कंडक्टर के अंदर रिका दे रिया सॉलिड मैं देखो देखो यहां इ कितना है यहां पर अपिकोंग मतलब इससे net flux zero flux क्या होता था ही आज क्यूई एंड क्लोज अपोन हुआ फ्लरक्स जी रो क्यूंड इसके अंदर खुलाने वारा चार्ट प्लस ऐई यह जिरो में गया क्यू फ्लस क्यू आई बराबर गूअग की यह आपको यह बता कि अंदर जो चार्ज इंड्यूस हुआ वह एक्जेट और एक्जेट क्यूंके बराबर ही है पर इतनी जरूत कहां थी वह कितना बढ़िया लॉजिक है क्यूं से अगर सौ एलेप्टिक लाइन्स निकली समालिएगा इस बात को पकड़िएगा अगर क्यूं से सो एलेप्टिक निकली तो उन सब्सक्राइब को कैविटी के अंदर ही खतम होना पड़ेगा अगर नहीं खतम होई तो कैविटी से कहां जाएंगी बाहार एलाउड ही नहीं है क्योंकि अल्टिक फिल इंसाइड दॉक्टर इस और इस इन सभी लाइन्स को यहीं कट मर के खतम होना परेगा बोलो हाँ है क्या लिखना चालू करिए सिलसले से पहला यह बनाएंगे फिर यह आएंगे फिर यह आएंगे फिर दो कोशन अभी एम्स के और कराऊंगा तब जाके आपको कैविटी की फील आएगी और यहीं कहा जाता है किसी इंस्टुमेंट को महंगे कोई इंस्टुमेंट है उनको आपको सेव करके रखनाए कि वह एलक्तिक फील में खराब हो जाएं अंदर व्लत लेता है मेटल का बॉक्स लिए उसके अंदर लग दिया उससे क्या होगा मैटला मैटल के मेंदर हमेशा ही क्या रहेगी जीरो कि इसलिए वह आप बच्पन में पढ़ते थे कि कभी कभी बिजली अगर गिर रही है तो पेड के नीचे खड़े हो या कार के अंदर जाके बैठ जाएं कार के अंदर जाके बैठने का क्या मतलब है सब्सक्राइब करता है कि अंदर इस प्रकार डिस्ट्रिबूट करता है कि अंदर इलेक्टिक विल क्या हो जाए जीरो नेक्स लाइट कर रहा हूं यह यह कुई नहीं रोकेगा फटाव लिको बस ऐसे में बलूनािक कर रहा हूं जी शर किसी न अगर मना कर देओ तुरंक लास से वहार है हां यह बस नैं मैं जब बोलो मैं जब बोलो हां कि अगर स्लाइड नेक्स्ट हो गई तो हाँ सर कोई बात नहीं सर जो मेरे रहे जिया वो रहे जिया वो मेरी गलती थी मैं नहीं लिख पाया तो यह तो पहला एक्समिनेशन था कि भाई बेटा क्यू से जितनी लेक्टिलाइंस निकली उनको के अंदर ही टर्मिनेट होना पड़ेगा तो एक्समिनेशन नमबर टू है कि मैं नहीं मान रहा कि सर एक्जेक्ट होगा तो मैंने इसको क्यू आई माना और इसको सॉल करके देख लिए यह किताबी लेंग्वेज है क्यू आई कितना आ गया एक्जेक्ट माइनस कि जल्दी आओ फटा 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 आप कर दूं अपने अपने करें कि मुझे क्या पता है कि मैं को गूगल लिखा हुए है कि और इंडिय का फॉमर लग होता है कि बी में इसका लग होता है बी आर कर नर्सिंग लग होता है कि चैक कर गूगल पर जाते है कि कैसे मतलब है कि चलो अगला लेखो कि आ है कि कुछ ने हुआ चले लेकर बस बस पाल तू नहीं कमेंट बाची एक हद तक करके फिसको रोक दें तो ड़़ए कि क्या जी कि कि बहार वाले कि अगर ऋर्थिंग कर देंगे तो तो बहार वाला सारा चार्ज का घख जाएगा अर्थ में भाग जायगा पूरा बाहर वाले जो चार्ज बढ़ जाएगा अंस कि अखे कंड़क्टर हो जाएगा बाहर वाला तो आइसोलेट हो गया उसका अंदर बाले से तो कोई प्रभाव बचाई नहीं अंदर का प्रभाव तो अंदरी खतम हो चुका है अगर इसकी बाहर है अर्थिंग हो जाएगी पूरा का पूरा जो आईसुलेटर रिचार्ज होत कि नेक्स करूं क्या यह तो वही डियाग्राम है जल्दी से बना लें अच्छा यह कितने डिग्री पर बनेंगी नब्वेपर नब्वेपर इसके कम मिलेंगे क्योंकि नीत में नहीं आएं पर एम्स लेवल पर बहुत पूछे जाते हैं वहां पूछे जाते थे अब नीत में आएंगे नहीं आएंगी किसी को नहीं पता तो पूरा कंटेंट पढ़ना ही फायदेमंद है एंजी आटी में तो पूरा दिया हुए आप देखें एक्टम दो पेज तीन पेज केवल कंड़क्टर के नाम पर हैं वह तीन पेज पढ़ने के लिए ही सारी मात्रा बच्ची हो दिए अब आप उन तीन पेज को पढ़ भी लोगे ना आपको सारी बातें समझ में आ जाएं सब्सक्राइब कंड़क्टर की सर्फिस हमेशा एक्यू पोटेंशियल और इलेक्टिक लाइन हमेशा उसके परपेज़ सारी प्रॉपर्टीज लिखी हुए एक तुम सिस्टेमेटिक और प्रॉपर्टीज का कलर भी उन्होंने अलग किया है इतना अच्छा पॉइंट है य कि पर अब भी भी डिस्ट्रिब़ुशन कैसा रहेगा यूनिफॉर्म मैं को जो हुचन है सिरफ चार्ज तर चार पैटर्न दियों थे आपको सही डियागरम मना था पूछा गया था कि बहार कैसा डिस्ट्रिबुईशन होगा वारदिस्ट्रिबुशन कैसा है यूनिफॉम अंदर कैसा है कैविटी के अब इस पर फटा फट आप दो एंस के कोशन कर लीजे तीन चार तो मैंने कवर कर दिये तो आपका ये पार्ट क्लियर हो जाएगा कल से हम शुरू करेंगे डाइपोल कोशिश करेंगे कली डाइपोल हो जाए पर हम एक दिन रिजर्व रखेंगे हम किसमें पूरा कर लिया एक लेक्चर रिजर्व रखेंगे जरूत पड़ेगी तो बाइस को यूज करेंगे और नहीं तो इफेक्ट ऑफ करेंट शुरू कर देंगे करेंट कैप्रेसिटर को अभी नहीं लिया गया है चूंकि वह बहुत आसान चैप्टर है इसलिए उनको ब इन से चार सवाल हर साल पूछे जाते हैं इलेक्ट्रों के तीन आते हैं कि नैक्स कर दूँ जल्दी आजाओ कि ना ना वो डिस्ट्रिबुटी युनिफर्म होगा कि होनी चाहिए तो अपन को ऐसा लगता है पर अपने नुसार नहीं चलता ना काम वह चार्ज को भारे इस प्रकार ही बातेगा कि अंदर को फिल को इसको हमेशा क्या रखना है सबसे में हमेशा कौन सी बात सही रखनी है इलक्तिक फिल कि है किसको फायदा नहीं हो चार नंबर कर रहें कर रहे हैं ठीक है और अंदर क्यों रखने से फाइदा ही क्या हुआ कोश्चन है वो अगर कंड़क्टर को चारज मत तो अगर कंड़क्टर पर चारज निंग और कोश्च हो गया अलग लगतर एक बहतरीन कोशन पूछे जाते हैं चलिए लिखे प्रशनल लिखें इनदा कि वन सिच्वेशन कि इनदा गिवन सिच्वेशन a cha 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 then calculate the electric field and potential at point B. अच्छा सवाल है पर आपने इतनी बाते अगर सुन ली हैं, समझी हैं, तो आप यह सवाल बहुत अच्छे से कर लोगे. यह एक कंड़क्टर है, यहां कैविटी है, यह कैविटी है, यह सेंटर है, सेंटर से आर दूरी पर एक पॉइंट है P, पॉइंट पी पर आपको इलेक्ट्रिक फिल पूछे, बना दीजे, सारी जो बातें आपने पड़ी हैं, वो ही काम की हैं, बस अब आपको उसकोई एपलाई करता है, यह एमिस माइवा कोशन है, पांस सेकिंड में सॉल हो जाता है, बस शर्ते सही बात क्लिक कर जाएं, कर दो सेकिंड में, बός ही आपकों क्वालाई करो जाता है, verbwr iç रातो है भी जाक्वालाई कें अ क्या होंता हैं, क्या हैं, ऑ्रॉक माइब यह एमिस भी दो परे जाता हैं, पर खांस सेकिंड में, बसलाई इजlica, बसले स Дав cuatro हैं, झाल झाल देखें, आंसर आ सकता है? आंसर वो यह जो आपको रटा हुआ है, केक्यूब आरे स्क्वाइर, केक्यूब आया है, और उसका एक्स्वनेशन बड़ा तगड़ा है, ध्यान से समझो के तब ही आएगा, देखें, आप सुनना, सारी बातों को फिर मौका है, प्लास कटिन है, आज का लेक्चर, घर पर फिर सुनिए, हाइब्रिट टेक्नलोजी है, इसका फैदा उठाईए, इन्ही शब्दों को फिर से रिवाइन करके सुनिए, जो शब्द आपको कम समझ में आता है, उसको फिर से उसका वीडियो देखिए, मेहनत करेंगे, सुनेंगे, तो चीज़ें फिर से समझ में आएंगी, फाइट खुद को करना पड़ेगा, कोचिंग हम एक गलत डिरेक्शन में समझते हैं, कोचिंग मतलब सारी मास्टर ही मेहनत कर लेगा, सारी मास्टर समझा देगा, सारे कोचिंग का सॉल्यूशन बता देगा, कोचिंग ये नहीं है, कोचिंग है एक सही डिरेक्शन, एक सही एफट, कि देखो इस तरह से पढ़ना ये कोचिंग को करने का तरीका है, फिर आपको खुद को उसके साथ जान लगानी चाहिए, खुद उसको फिर से पढ़ना चाहिए, सवाल करने चाहिए, 8, 9, 10 का सिस्टम नहीं है, कि वो इंग्लिश रीडर में किताब के पीछे के 10 कोशन है, वही आते हैं भाई सब वही, उन्हीं 10 कोशन को आप रटलो अपना काम चल जाता है, पर यहां ऐसा नहीं है, इसलिए थोड़ा सा थोड़ प्रोसेस को और बढ़ा करिए, आईए, सबी लोग देखें, यहां क्यूं रखा, बताए, एक्जेक्ट, एक्जेक्ट, माइनस क्यूं बहार पैदा आएगा, बोलिया मानते हैं क्या, क्यों होना पड़ेगा, सारी एलेक्टिक लाइन्स को, यहीं कट पीट के मर कर, खतम होना पड़ेगा, यस और नो, सारी लाइन्स यहीं कट पीट के खतम हो जाएगी, पर यह माइनस क्यूं कहां से आ गया भाई, अरे माइनस क्यूं इंडिज हुआ है, यही माइनस बाहर प्लस क्यू लाएगा क्योंकि कंडुक्तर कोई चार्च को पैदा तोड़ी न कर रहा है केवल शिफ्ट इंग हो रही है अंदर माइनस क्यू चला गया तो बाहर क्या आजाएगा प्लस क्यू बोलिए क्या ये बात clear हुई अब देखो इन दोनों का जीरो अब बताओ सवाल क्या बन गया एक स्फियर है एक स्फियर है जिसकी सर्फेस पे चार्ज क्यों है आउट साइड इलक्तिक फील्ड के क्यों बाई आर यह तुम्हें लगे गई नहीं क्यों इसने तो अपना साथा प्रभाव अंदर यंदर खतम कर दिया अब देख कितना इनर सर्फेस पर इंड्यूस चार्ज कौन था इन दोनों का नेट इफेक्ट आउटसाइड दा कैविटी कहीं भी कहीं भी क्या होता है जीरो हो नहीं पड़ेगा ना क्योंकि उस क्यू ने सारा प्रभाव माइनस क्यू के साथ मिलकर क्या कर दिया खतम धीर धीर पड़ो कैविटी के बाहर कोई भी पॉइंट हो कितना होगा जीरो के क्यू बायर इस पर पोटेंशिल बताईए अगला सवाल पूछ रहा हूं इसी में ध्यान देना एक पॉइंट यहां कर दो ए एक पॉइंट एक कर दो इंसाइट अब जल्दी से बताएंगे एपर कितना होगा एपर लगतिक फील और पोटेंशियल के ट्यू बाया जीरो नहीं होगा अच्छा सवाल है बहार अब आप एक सर्फ शब्द बोल लो सर यह तो एक अन्ड़क्टिंग स्पिर बन गया सर नक्टिंग इस फिर पर चार्ज कितना है क्यों कोई पूच आउटसाइड इलक्टिक फिल के क्यू बाया इसको है आउटसाइड पोटेंचल के क्यू बाया इंसाइड फिल जीरो कि इसी नीचे नोट डालिए कि बोलूं कि आज घर जाके येलपी नंबर दस शुरू कर दीजिएगा तभी मजा आएगा ये दो स्फेरिकल शेल है शेल समझते हो शेल शेल का अंतला होता है खोकला जैसे प्लास्टिक की बॉल होती है ना अंदर से खोकली होती है ये शेल है ये क्या बता रहा है ये इसकी थिपने से प्लास्टिक की बॉल की मोटा ही होती ना वो है शेल कि अब देखें कि अब देखें कि कंड़क्टिंग शेल है यह यह को बताएगा यह ग्रीन पैंसे क्या है यह कंड़क्टर का क्या है यह है कंड़क्टर तो जो प्लाश्टिक का अगर में कंड़क्टर की शेल बात कर रहा हूं यही तो कंड़क्टर का मटेरियल है अब सुनना बहुत बढ़िया बात है एक लाइन में है पर दो बारे प्रेस्ट आया हूँ अपने नीट में इसलिए काम का है इसलिए काम का है आज ELP नंबर 10 11 12 मिल जाएगी मिल गई है तो उसमें भी डाइपोल को छोड़कर सवाल सुरू कर सकते हैं डाइपोल वाल पार्ट छोड़कर खोशरू कर सकते हैं अब सवाल सुनिए क्या है आपको डैग्रम की फील आ गई डैग्रम की फील आ गई कितने शंडें बताईए दो एक अलो इसे यह आपने रंग भरो प्रतियोंगी तह क्या कर दिया । वो शेल के आपको क्या दिखाई दे रही है मोटाई एलो चलो द्यान से सुनना मैंने इसको चार्ज दिया प्लस क्यू तो बताओ यह चार्ज कहां बटेगा सर्फेस पर या अंदर अंदर तो बटी नहीं सकता अंदर कैसे बट सकता है गडड़्तिंग शैल है तो सर्फेस पर रहना ही पड़ेगा अब कहाई में ट्यूस्ट आएगा ब्लस इलेक्टिक लाइन्स पैदा करेगा समालना इस बात को से इसने भाल निकल जाएंगी तो मामला गरबर हो जाएगा क्यों गरबर हो जाएगा बताओ यॉवनकि इधार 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 तो field zero ही रहेगी तो पता है क्या होगा exact ie bete यहां इंड्यूज होगा वही वाला concept exact minus q को यहां इंड्यूज हो ना कि ना पाड़ेगा करो ना तुम चाहते हो मैं यह प्लस लाइन को चीडता हुआ बहा ले जाओ बहार नहीं जा सकती क्योंकि इस वाले को क्रॉस करना बाउंडरी है लक्षमड रिखा है electric lines conductor की shell को cross नहीं कर सकती ही क्योंकि conductor के अंदर तो net electric फिर नमेशा एक एक-क माइनस क्यूप इंडियू 뉴스 होगब वाट इस इंडियू माइनस क्यूप आया कहाक से यार कहाँ से आया बता कहाका से आया genetic बहार plus Q है क्या बात समझ में आई बहुत अच्छा प्रश्ण है ये दो तीन बार आपको ओल इंडिया पेपर में दिखेगा दो तीन बार बहार बताए कितना प्लस क्यों पूस्ता है आउटर सर्फेस के आउटर शैल के आउटर शैल के इनर सर्फेस पर चार्ड डैंसिटी बताओ इनर सर्फेस पर बताओ क्या लिखओगे चार्ज बटे एरिया चार्ज बोल मैनस क्यू एरिया एरिया फोर फाए बी स्कॉर बी बी रेडियस भी है outer shell के outer surface में बताओ. outer surface में बताओ. क्या वाए गाँ? बताओ. charge ब ponieważ area, charge vb. plus q. area 4Pid такая. समझ में? outer का inner और outer का outer surface. वापे समझाता हूं? किसी को थोड़ा कठेन कर रहा हूं? बाद मैं लिख लेना. यहां Q1 दिया यहां Q2 दे दिया बाई साब और बढ़िया कर दिया अब आपको पूछा है शेल 2 और शेल 1 शेल 2 के इनर सर्फेस पे सिक्मा बताओ आज घड़ जाके पढ़ लेना आज की लास बड़ी खतरनाक थी देखो यह Q1 है यहां से लाइन्स पैदा होंगी यहां एक्जेट माइनस क्युवन आएगा यह माइनस क्युवन आ कहां से जाएगा माइनस क्यूओन अंदर आया तो बहार कि लस्क्यूवन देखलो वाले शेल पे चार्ज नहीं बतला थोड़ा ध्यान से देखना बहार वाले शेल पर टोडल चार्ट जोड़ो टोल चाल जोड़ो पहले भी तो क्यू टू था इंड़क्शन के गाण बॉड़ी पर नेट चार्ट नहीं बतल सकता है सिरफ शिफ्टिंग होई अंदर माइनस क्यू आगे तो बहार प्लस जो मैंने औरेंज पैंस से बनाए है वो क्या है इंड्यूस क्या है वो आउटर पर ध्यान से बनाना क्यू टू प्लस क्यू वाट यू टू प्लस क्यू दोनों चार्ट जुड़ गए बटे और पाए विस पर बढ़िया लॉजिकल सवाल है एमस में आया हुआ है आपको मॉडियूल में किताबों मिलेगा पहले इसको पूरा कर लीजी अच्छे स इसमें कुछ रह गया हो फिर उसको पूरा कर लीजी अच्छ कर दीजेगा वही अगले में बहार वाले पर चार्ज दिया गया है और अंदर भी चार्ज है तो ध्यान से उसको इंड्यूस करिएगा झाल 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 झाल